हेलो फ्रेंड्स, रोज़ के नाश्ते से जब कुछ हटकर खाने का मन कर जाए और घर के ही सामान से बनाना हो, बाहर से कुछ भी नहीं लाना हो, तो आज मैं आपके साथ कच्चे आलू से बना एक ऐसा ही नाश्ता शेयर कर रही हूँ जो बनाने में इजी है, बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं या घर में छोटी मोटी भूख के लिए बना सकते हैं। तो हमने यहाँ पर दो कच्चे आलू यहाँ पर मैंने ग्रेट कर लिए हैं छील कर और इनको हमें यहाँ पर मोटा मोटा ही ग्रेट करना है, छोटे वाले कद्दूकस से ग्रेट नहीं करना है। अब इन आलू के लच्छों में ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच कलौंजी, जिसे मगरेला भी कहते हैं, या फिर आप यहाँ पर काले तिल भी ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास कलौंजी ना हो। थोड़ा सा इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स या फिर कुटी हुई मिर्च भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। टेस्ट अकॉर्डिंग डालेंगे हम यहाँ पर नमक, जितने हमारे आलू के लच्छे हैं उस हिसाब से ही हमें हल्का नमक रखना है। साथ में ही ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच चाट मसाला। आप यहाँ पर अमचूर पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं चाट मसाला के बजाय। तो यहाँ पर ऊपर से हम थोड़ी सी धनिया पत्ती भी डाल देंगे और अब इन सारी चीज़ों को हम यहाँ पर अच्छे से मिक्स दे देंगे, जिससे जितनी भी चीज़ें हमने लच्छों के साथ ऐड की है वो इसमें अच्छे से अपना फ्लेवर छोड़ दें। तो चलिए अब इसे रख देते हैं एक साइड में, कर लेते हैं दूसरी तैयारी। तो यहाँ पर हमने लिया है एक कप भरकर गेहूं का आटा। तो गेहूं का आटा हमें यहाँ पर अच्छे से छान कर लेना है। हेल्दी रेसिपी है, हम इसे गेहूं के आटे से बना रहे हैं। और साथ में ही ऐड करेंगे इसमें थोड़ी सी कुटी हुई मिर्च या फिर चिली फ्लेक्स। ऊपर से डालेंगे एक चौथाई चम्मच अजवाइन। अजवाइन को पहले आप हथेली से अच्छे से क्रश कर लेना, जिससे इसकी महक बहुत अच्छी आए नाश्ते में। स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेंगे और साथ में एक चम्मच हम यहाँ पर कुकिंग ऑयल डाल रहे हैं। आप कोई भी कुकिंग ऑयल यहाँ पर ऐड कर सकते हैं बजाय सरसों के तेल के। अब यहाँ पर देखिए अच्छे से हमने नमक और साथ में अजवाइन और तेल को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें डाल के हम यहाँ पर डो लगा लेंगे। डो हमें ज़्यादा हार्ड नहीं लगाना है, थोड़ा सॉफ्ट ही रखना है इस तरीके से। तो डो लगकर हो गया है तैयार। अब इसे रखेंगे एक साइड में और कर लेते हैं एक छोटी सी तैयारी। तो गैस पे एक पैन चढ़ाएंगे, थोड़ा सा इसमें कुकिंग ऑयल डालेंगे और साथ में ही हम यहाँ पर डाल रहे हैं एक चौथाई चम्मच खड़ी सौंफ यानी कच्ची सौंफ डाल रहे हैं जो हम मसाले वगैरह में यूज़ होती है। एक चौथाई चम्मच ही हम यहाँ पर जीरा डाल रहे हैं। दोनों चीज़ों को बहुत अच्छे से पहले हम यहाँ पर चटका लेंगे, यानी कि इनको अच्छे से हम तड़का लेंगे। उसके बाद इसमें एक प्याज डाल रहे हैं कट कर कर। प्याज को आप यहाँ पर लंबी कतरन में भी कट कर कर डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है आप छोटा-छोटा ही कट करें। तो प्याज को भी हम कुछ सेकंड के लिए यहाँ पर भून लेंगे, ज़्यादा इनका कलर चेंज नहीं करना है, हल्का पिंकिश ही रखना है। उसके बाद हम अपनी मनपसंद वेजिटेबल यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, जिसमें मैंने यहाँ पर एक गाजर ले ली है कद्दूकस कर कर, एक छोटा टुकड़ा मैंने यहाँ पर शिमला मिर्ची का डाला है कट कर कर, एक हरी मिर्ची डाल रही हूँ मैं यहाँ पर बारीक कट कर कर, और आधा मैंने यहाँ पर टमाटर लिया है कट कर कर। टमाटर की खटास इस नाश्ते में बहुत अच्छी जाएगी। साथ में डाला है चौथाई चम्मच मैंने यहाँ पर कलर के लिए लाल मिर्च पाउडर और साथ में डाला है स्वाद अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच डालेंगे हम यहाँ पर धनिया पाउडर। मिर्च मैंने यहाँ पर कम तीखे वाली ली है, जिसे कश्मीरी मिर्च भी कहते हैं।
इतने ही मसाले जाएंगे और उसके बाद हम इन चीज़ों को अच्छे से एक मिनट के लिए पका लेंगे, जिससे जो हमारी गाजर है वो थोड़ी सी क्रंची हो जाए। अब इस स्टेज पर हम ऐड कर रहे हैं दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। अब आलू को और इन सब्जियों को अच्छे से आपस में मिक्स कर देंगे और ये देखिए चटपटा सा मिक्सचर बनकर हमारा तैयार है। पर उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और ऊपर से धनिया पत्ती। एक बार दोबारा से अच्छे से मिक्स दे देंगे तो चटपटी सी स्टफिंग बनकर हो गई है तैयार। गैस की फ्लेम हम कर देंगे अब इस स्टेज पर यहाँ पर बंद और इसे होने देते हैं थोड़ा सा हम यहाँ पर ठंडा। इतने हम वापस से अपने आटे को देख लेते हैं। आटा इतने टाइम में अच्छे से सेट हो गया है तो थोड़ा सा धनिया पत्ती हम इसमें मिक्स कर देंगे। इससे क्या है कि नाश्ते का जो लुक है वो बहुत अच्छा आएगा। आप चाहे कर सकते हैं, नहीं चाहे तो नहीं भी करें तो कोई दिक्कत नहीं, स्किप कर दे। तो आटा हमने एक बार से अच्छे से स्मूथ कर लिया है और उसमें से आधा पोर्शन हमने यहाँ पर लेके एक बड़ा सा पेड़ा बना लिया है। अब इसमें आटा लगा के हम इसको यहाँ पर बेल लेंगे एक बड़ी सी रोटी के रूप में। तो जितना बड़ा मैंने यहाँ पर बोर्ड या चकला लिया है उतनी ही बड़ी मैं यहाँ पर रोटी बेल रही हूँ उसी के साइज़ की। तो यहाँ पर आप रोटी की थिकनेस देख सकते हैं, ना ज़्यादा मोटी ना ज़्यादा पतली। तो ये मैंने इस तरीके से यहाँ पर एक छोटा कटर लिया, आप कटोरी गिलास भी ले सकते हैं। तो ये एक तरीके से छोटा लग रहा है मुझे, तो मैं यहाँ पर थोड़ा बड़े वाला कटर ले रही हूँ। आप यहाँ पर कटोरी का साइज़ या गिलास का साइज़ अपने हिसाब से ले सकते हैं, नाश्ता आपको बड़ा या छोटा जैसा भी बनाना है। मुझे वो छोटा लगा तो मैंने यहाँ पर बड़ा वाला ले लिया। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इस तरीके की दो पूरी की साइज़ का ही नाश्ता लेकर एक के ऊपर हल्का सा सॉस डाला है। क्या है ना कि बच्चों को सॉस वगैरह का जो नाश्ता होता है बहुत पसंद आता है। आप चाहे तो यहाँ हरी चटनी का यूज़ भी कर सकते हैं सॉस के बजाय, और ऊपर से इस तरीके से दूसरा नाश्ता रखकर इसको आपस में हम चिपका देंगे। तो इन्हें मैंने इस तरीके से यहाँ पर तैयार कर लिया है। उसके बाद हमें क्या करना है, जो हमने आलू के लच्छे बनाकर यहाँ पर तैयार करे थे उसमें हम एक चम्मच यहाँ पर कॉर्नफ्लोर डाल रहे हैं या कॉर्न स्टार्च जो भी से आप कहते हैं, ये ना हो आपके पास तो आप यहाँ पर हल्का सा मैदा भी डाल सकते हैं। तो उसके बाद इसमें डाल के मैंने इसको मिक्स कर दिया है और इस तरीके से आलू के लच्छे लेंगे और इसके ऊपर हम इस तरीके से थोड़े से लच्छे रख के सेट कर देंगे बीच में। इससे जो हमारा नाश्ता है लुक वाइज बिल्कुल डिफरेंट लगेगा और नाश्ता एकदम सुपर क्रंची बनेगा और बच्चों को तो ये बहुत पसंद आने वाला है। बच्चे क्या पूरे परिवार के लिए बनाइए, सभी को बहुत पसंद आएगा। और इस तरीके से गरम तेल में आप इस नाश्ते को सेटल कर दीजिए। तो मैंने यहाँ एक चमचा तेल पहले ही गरम कर लिया था, उसके बाद इस नाश्ते को इसमें मैंने सेटल कर दिया है और हल्का हल्का तेल आप ऊपर से भी इस तरीके से डाल दीजिए जिससे आलू के लच्छे हमारे पकने लगे। और ये देखिए हमारा नीचे से नाश्ता जो है थोड़ा सा सिक गया था, मैंने इसको यहाँ पर पलट दिया है। फ्लेम को आपको यहाँ पर लो टू मीडियम के बीच में रखना है क्योंकि हम ये गेहूं के आटे का नाश्ता बना रहे हैं। धीरे धीरे सेकेंगे तो नाश्ता बहुत क्रिस्प बनेगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं नाश्ता जो है थोड़ा हमारा हार्ड हो गया, इसका मतलब ये है कि ये बहुत कुरकुरा और क्रिस्पी बनेगा, बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं है। और ये देखिए सारा नाश्ता बनाकर मैंने यहाँ पर तैयार कर लिया है। लुक वाइज आप देख सकते हैं बिल्कुल डिफरेंट और एकदम नया नाश्ता है। शायद ही आज से पहले आज तक आपने इसे कभी बनाया होगा। और आप इसकी क्रिस्पीनेस यहाँ पर देख सकते हैं कितना ये कुरकुरा है। बच्चों के टिफिन में दीजिए, सफ़र में ले जाइए, घर में बनाइए, सभी को बहुत पसंद आएगा।
रेसिपी में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक ज़रूर से लाइक दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.